हेलो गाइस, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने ही चैनल Fantasy Buzz पे। हम यहाँ बात करेंगे श्रीलंका और वेस्ट इंडीज़ के बीच में। अब टी ट्वेंटी खत्म, अब ओडीआई स्टार्ट होने जा रहा है और ओडीआई की एक अलग प्लेइंग इलेवन होती है श्रीलंका टीम की। और श्रीलंकन टीम से कौन से ऐसे इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं जिनका सिलेक्शन बिल्कुल ना के बराबर है, लेकिन वो आज आपके लिए डिफरेंशियल पिक साबित होंगे। ऐसे ही कौन से प्लेयर्स हैं जिनको आज आपको कैप्टन वाइस कैप्टन करना है जिनका सिलेक्शन भी लेस है। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें इस वीडियो में आपको बताई जाएगी जो आपको बहुत हेल्प करेगी आपकी खुद की स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग टीम बनाने में। तो सबसे पहले वीडियो को लाइक से स्टार्ट करना क्योंकि वो हमें बहुत मोटिवेट करता है। कमेंट सेक्शन खुला हुआ है, आप फीडबैक दे सकते हो। वीडियो पूरा देखने के बाद आपको कैसा लगा, कोई कमी है तो उसको भी आप बता सकते हो। इसके अलावा अपने दोस्तों के पास शेयर कर देना क्योंकि ये वीडियो काफ़ी हेल्प करेगी आपके दोस्तों की भी फैंटेसी टीम बनाने में। ये जो मुकाबला है वो पल्लेकेले इंटरनेशनल स्टेडियम पर खेला जाएगा। दोपहर ढाई बजे ये मुकाबला स्टार्ट होगा। रेन चांसेस की बात करें, दस परसेंट चांसेस है रेन के। पल्लेकेले का स्टेडियम एक न्यूट्रल विकेट रहता है, थोड़ा सा बैटर्स को एंड स्पिनर्स को एक्स्ट्रा एडवांटेज देता है। ये इसका हिस्टोरिक नेचर है। लेकिन ओवरऑल जो एक ऐसा रहता है ना कि इनिशियली फेज में थोड़ा पेसर्स को मदद मिलता है, वो भी रहता है। तो इन शॉर्ट ये है, थो, थोड़ा सा बैटर्स को एक्स्ट्रा एडवांटेज है, ये मान के चलो। ओवरऑल दो सौ अट्ठावन का फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर रहा है। बाईस बार, सैंतीस में से बाईस बार ढाई सौ से लेके तीन सौ के बीच में ग्यारह बार और तीन सौ के बार, मतलब तीन सौ के बार ग्यारह बार, यानी ओवरऑल ढाई सौ के बाद बाईस बार गया। तो अगर खुद बल्लेबाज खराब ना करे तो यहाँ स्कोरिंग होता है। जैसे ये रिसेंट फाइव मैचेस देखो, अफगानिस्तान वर्सेस श्रीलंका दो सौ छियासठ बना, चेज भी हुआ, यहाँ तीन सौ आठ बना, यहाँ पे फिर तीन सौ इक्यासी बना, यहाँ दो सौ तीस बना। नेपाल की टीम थी इंडिया के सामने, उन्होंने भी दो सौ तीस बना लिया था। इंडिया ने दस विकेट खोकर ईजी चेज कर लिया, सॉरी एक भी बिना विकेट खोए दस विकेट से ये मैच जीता था। तो समझ सकते हो ये कितना बैटिंग एडवांटेज रहा होगा। ये वाला मैच थोड़ा सा अनएक्सपेक्टेड हो गया, जो हो ही जाता है मोस्टली केस में, बट ऐसा विकेट नहीं है कि ऐसा आपको रन्स बनने के लिए, रन्स बनाने के लिए यहाँ पे स्ट्रगल करते हुए दिखेंगे बल्लेबाज। रन्स बनने ईजी रहता है, बस ये चीज़ है कि बल्लेबाज खुद गलती ना करे। और स्पिनर और पेसर्स की जो मैं बात कर रहा था, जो हमने पाँच मैच देखे, स्पिनर्स को तीस, पेसर्स को उनतीस विकेट मिले। तो जैसे मैंने आपको बोला कि ये एशियन कंडीशन श्रीलंकन टाइप के जो विकेट है ना, मोस्टली यहाँ पे फर्स्ट इनिंग से ही टर्न देखने मिलता है। भले स्पिनर्स विकेट निकाले ना निकाले, बट टर्न देखने मिलता है। और अगर वहीं कोई विकेट टेकर स्पिनर आ गया तो उनको ईजिली विकेट फर्स्ट इनिंग में भी मिल सकता है। तो ये वाली चीज़ रहती है, ठीक है। बाकी आफ्टर टॉस पिच से रिलेटेड कैसी न्यूज़ आती है मैं आपको टेलीग्राम पे कन्वे कर दूंगा। दोनों टीम का बैटिंग बॉलिंग टेक्निक है, कौन राइट हैंडर, कौन लेफ्ट हैंडर, कौन ऑफ ब्रेक स्पिनर, कौन राइट आर्म फास्ट, कौन राइट आर्म फास्ट मीडियम, कौन लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स, इस तरीके से। कोई खास मैचअप नहीं है, बस यहाँ पे तीन लेफ्ट हैंडर है वेलालगे को मिला के, यहाँ पे जो ऑफ ब्रेक स्पिनर है और ऑस्टन चेज है एंड अलिक अथनाजे है। यहाँ आओ तो श्रीलंकन टीम की बात करते हैं, इनके जो इंपॉर्टेंट प्लेयर है पी निशांका, अविस्का फर्नांडो, कुशाल मेंडिस, सी असलांका, हसारंगा, वेलालगे और मधुन शंकर। यहाँ पर ना ये लोग समरा विक्रमा की जगह पे या फिर आ, ये असिता फर्नांडो की जगह पे ऐसा हो सकता है कि मुझे जहाँ तक लगता है समरा विक्रमा की जगह ये सी विक्रमा सिंघे को खिला सकते हैं, जो कि एक फास्ट बॉलिंग ऑलराउंडर है और वो खेल सकते हैं।
तो अगर मैं उनका भी स्टैट्स दिखा दूंगा। आप देखो इनके जो प्लेयर वाइज फॉर्म है, रिसेंटली ये लोग टी ट्वेंटी इंटरनेशनल खेल के आ रहे हैं, वो स्कोर है, उससे पहले ये ओडीआई खेले, उसमें भी अच्छा किया है पी निशंका ने। अब इसका फर्नांडो रिसेंटली लिस्ट है जो डोमेस्टिक का पचास ओवर का गेम होता है, यहाँ दो फोर्टीज़ में स्कोर है, एक वन ट्वेंटी सिक्स का। कुशाल मेंडिस अभी रिसेंटली जो टी ट्वेंटी खेल के आ रहे हैं इन्हीं के सामने वही है। ओडीआई ये बहुत पहले खेले हुए हैं, उससे पहले डोमेस्टिक टी ट्वेंटी खेला हुआ है, इसलिए मैंने इनका पुराना वाला ओडीआई स्कोर नहीं दिखाया है, मोस्ट रिसेंट स्कोर दिखाया है। अब ये कामिंदु मेंडिस की बात करें तो इनका भी अभी रिसेंटली ये देखो ये ओडीआई खेले थे और ये अभी रिसेंटली जो टी टी ट्वेंटी खेल के आ रहे हैं, अच्छा फॉर्म दिख रहा है। समरा विक्रमा ने लिस्टे में एक शतक जड़ के आया, बट उससे पहले ओडीआई में फॉर्म काफ़ी ख़राब है। सी एस असलंका का भी लिस्टे में देखो फॉर्म काफ़ी शानदार है, ठीक है, एक हंड्रेड है, एक टू हंड्रेड है, विकेट्स भी निकाले। हसरंगा का भी लिस्टे में काफ़ी शानदार फॉर्म है, अभी जो टी ट्वेंटी खेला उसमें भी अच्छा। लिस्टे में तो बॉलिंग से वेलालगे का भी फॉर्म काफ़ी शानदार रहा है। तीक्षणा का फॉर्म अभी रिसेंटली टी ट्वेंटी में अच्छा था। मधुन शंकर का फॉर्म थोड़ा गड़बड़ है, डोमेस्टिक टी ट्वेंटी खेल कर आ रहे हैं। असीता फर्नांडो का जो फॉर्म है वो थोड़ा सा डिसेंट है। तो इनके ऑलराउंडर का फॉर्म काफ़ी अच्छा और बैटर्स का, बॉलर्स का फॉर्म थोड़ा गड़बड़ है। अगर आप मस्टर पिक की बात करोगे तो देखें यहाँ पी निशांका, कुशाल मेंडिस, असालंका, वेलालगे एंड हसरंगा, ये पांच प्लेयर इनकी टीम से आप जरूर लेके जाओ, मिस मत करो ये पांच प्लेयर। और हाँ, असालंका का वो चीज़ है, अगर ये विक्रमा सिंघे को खिलाते हैं तो देखो इनकी टीम से ना वैसे अभी के लिए ये पांच मेन गेंदबाज है, ज़रूरत पड़ती है तो कामिंदो मेंडिस एंड असलंका है इनके पास गेंदबाज, लेकिन अगर विक्रमा सिंघे भी खेल जाते हैं तो असलंके के चांसेस फिर थोड़े कम हो जाएंगे। अभी देखो समरा विक्रमा की जगह यदि खेलते हैं तो असलंके के चांसेस थोड़े कम हो जाएंगे फिर बॉलिंग डालने के। फिर ऐसा हो सकता है कि असलंका गेंदबाजी कम डाले तो सेकंड चेजिंग में इनका सिलेक्शन थोड़ा सा कम इंपॉर्टेंट हो जाए, तो उस समय आप इनको हटा सकते हो। तो ये चार अभी आप मान के चलो मस्ट पिक, क्योंकि प्लेइंग इलेवन आने के बाद देखेंगे, और विक्रमा सिंह का भी अभी सीन देख लेते हैं, ठीक है। तो बॉलिंग कौन कितने ओवर डालेगा अभी के लिए, इस हिसाब से प्लेइंग इलेवन से देखोगे, इस प्लेइंग इलेवन के हिसाब से तो ये पाँच और असलंका मेंडिस शेयर करेंगे। और अगर विक्रमा सिंह खेल जाते हैं तो ये आ, समरा विक्रमा की जगह खेलेंगे तो ये पाँच के बाद आ, उनका थोड़ा ज़्यादा चांसेस आएगा गेंदबाजी का। और अगर इनमें से किसी के जगह खेलते हैं तो फिर ऑब्वियस है फिर ये दोनों फिर से शेयर करेंगे और विक्रमा सिंह भी। तो ये आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है, ठीक है। इनके पावर प्ले के गेंदबाज असिता फर्नांडो, दी मधुन शंका, डेथ में दी मधुन शंका, असिता फर्नांडो और हसरंगा रहते हैं। ये इनके प्लेयर वाइज स्टैट्स है। कुशाल मेंडिस का तैंतीस का एवरेज है, उनतीस सौ बासठ रन, तीस बार पचास, तीन बार हंड्रेड है। सदीरा समरा विक्रमा तैंतीस का इनका भी एवरेज है, लेकिन मैचेस थोड़े कम खेले हैं। उसके बाद यहाँ पर आओ तो पथुम निशंका, असलंका, अविष्का फर्नांडो का तैंतीस का एवरेज है, रिसेंट फॉर्म काफ़ी शानदार रहा था। जनित लियाने के रिसेंटली अगर खेलते हैं तो इन्होंने बहुत अच्छे नंबर्स दिखाए, बारह मैच में एक शतक है और तीन बार पचास है, अगर खेलते हैं तो अड़तालीस का एवरेज है। लिस्ट में फॉर्म भी इनका ठीक ठाक सा था, तो ये भी आपके लिए ट्रम्प पिक का काम करेंगे। बट जैसा मैंने बोला सी विक्रमा सिंघे को ये लोग खिला सकते हैं, जिनका पैंतीस का एवरेज है लिस्टे में और छब्बीस मैच के पंद्रह इनिंग में ग्यारह विकेट है। रिसेंट फॉर्म इनका आप देख सकते हो, तो अगर ये खेलते हैं तो आप ध्यान दे सकते हो इनके ऊपर, ठीक है। बाकी सबके बारे में मैंने आपको बता दिया, आगे भी मैं आपको और अभी डिटेल में बता दूंगा। तीक्षणा मधुन शंकर वंडर से इनके बॉलर सेक्शन से अच्छा स्टैट्स रखते हैं। असिता फर्नांडो का उतना अच्छा स्टैट्स नहीं है, बहत्तर इनिंग लिस्टे में अच्छा है, बट ओडीआईज में दस मैच की इनिंग में केवल सात विकेट है। सिराज ओडीआईज में एक मैच में जीरो विकेट है, लिस्ट ए में तिरपन इनिंग में चौरा चौरासी विकेट है। तो ये चीज़ें आपने देख ली। इसके अलावा आप टेलीग्राम से नहीं जुड़े हो तो जुड़ जाओ, वीडियो के डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। बिल्कुल फ्री और बहुत इंपॉर्टेंट है, तो फटाफट जाओ जुड़ जाओ, इंपॉर्टेंट इसलिए बोला जाता है। इसके अलावा अगर अभी तक आपने Real11 पर साइन अप नहीं किया तो कर लो, उसके रीज़न मैं आपको बहुत सारे दे सकता हूँ। कई बड़ी बड़ी एप्लीकेशन आपका टीडीएस कट करती है, जबकि Real11 आपका टीडीएस जो कट होता है ना वो नेक्स्ट मंथ के फर्स्ट वीक में वापस कर देती है, जो हंड्रेड परसेंट रिफंड रिफंड होता है और यूज़ भी होता है कोई भी कॉन्टेस्ट में। और अगर आप मेरे लिंक से, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से Real11 पर साइन अप करते हो तो Real11 team को पता चल जाएगा कि आप Fantasy Buzz के यूज़र हो। फिर आपको सेवन परसेंट जो आपका टीडीएस रिफंड हो रहा है ना, जितना भी रिफंड हो रहा है, एग्जाम्पल के लिए सौ रुपये रिफंड हो रहा है तो उसमें सौ रुपये का सेवन परसेंट कितना होता है, सेवन रुपीज़, वो ऐड होकर और मिलेगा, यानी एक सौ सात रुपये मिलेगा, और वो आपका हंड्रेड परसेंट कोई भी कॉन्टेस्ट में यूज़ होगा। तो सोचो आप जिस ऐप पे खेल रहे हो वो आपका टीडीएस कट करती है तीस परसेंट, जबकि ये रिफंड करेगी तीस percent T D S plus seven percent और, लेकिन उसके लिए एक शर्त है, महीने में एक बार विड्रॉल करना, ठीक है। तो ये वाली चीज़ें हैं। इसके अलावा और भी इसमें फ़ायदे हैं खेलने के, एक तो no GST no TDS, plus जिस भी ऐप पे आप खेलते हो उसका entry fees plus Real11 का सेम कॉन्टेस्ट का एंट्री फीस चेक कर लेना, आपको ज़मीन आसमान का अंतर मिलेगा। बूंद बूंद से घड़ा भरता है, आप पैसे बचाओ, बहुत पैसे बचा लोगे महीने भर में, वही सेम कॉन्टेस्ट खेल के। तो ज़्यादा पैसे क्यों देने, आप कमाने आओ गंवाने नहीं। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, अभी जाके साइन अप करो। मैं खुद इस पर लंबे समय से खेलता हूँ। वेस्ट इंडीज़ की टीम की बात करते हैं, इनकी जो ओडीआई की जो प्ले, जो प्लेइंग इलेवन है वो कुछ इस प्रकार से हो सकती है, लेकिन रिसेंट टाइम में ये लोग अभी इंटरनेशनल टी ट्वेंटी खेल रहे थे, उससे पहले दो महीने पहले सीपीएल खेल रहे थे, उससे पहले फिर इनका जो ओडीआई है ना बहुत पहले खेला इन्होंने, मतलब छः आठ महीने हो गए हैं ओडीआई खेले हुए, उसके बाद इन्होंने बहुत क्रिकेट खेला है टी ट्वेंटीज़, तो इसीलिए ओडीआई क्रिकेट का इनका रिसेंट स्कोर नहीं मिलेगा आपको। अब मिल भी रहा है तो वो बहुत पुराना है। करंट फॉर्म का मतलब होता है most recent form, most recent matches जो खेले गए, तो वो मैंने आपको दिखाया है। तो थोड़ा सा ये मत समझना कि ये टी ट्वेंटी है, ओडीआई है, ठीक है। तो इनके जो इंपॉर्टेंट प्लेयर है ब्रेंडन किंग, से होप, काटी और रोस्टन चेज, उसके बाद सेफर्ड, अल्जारी जोसेफ एंड मोटी। वैसे तो एविन लेविस भी इंपॉर्टेंट है, एमफोर्ड भी इंपॉर्टेंट है, बट कुछ एक चीज़ें हैं जो दिक्कत कर सकती हैं। रिसेंटली ब्रेंडन किंग का एक मैच में फॉर्म अच्छा था, लेविस का भी। अथनाजे का यहाँ पे एक चवालीस का स्कोर है। से होप का फॉर्म अच्छा था डोमेस्टिकली, इंटरनेशनली अभी कुछ खास नहीं कर पाए थे। काटी का फॉर्म उतना अच्छा नहीं था, रोस्टन चेज का भी फॉर्म काफ़ी ख़राब, सेफर्ड का फॉर्म फिर भी ठीक था। फोर्ड का फॉर्म देखोगे रिसेंटली डोमेस्टिकली टी ट्वेंटी में तो ठीक ठाक सा था, जोसेफ ने एक एक विकेट निकाला है। मोटी का फॉर्म थोड़ा ठीक ठाक था, जोसेफ का फॉर्म भी वही एवरेज था, थोड़े रन पीटे थे। तो इनकी टीम के जो फॉर्म है ना वो उतने अच्छे नहीं है, बट वनडे के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप देखोगे तो एक से होप हो जाते हैं, रास्टन चेज, रोमारियो सेफर्ड और अल्जारी जोसेफ, ये चार प्लेयर यहाँ से मस्ट पिक हो जाते हैं। वहाँ से आपको मैंने चार प्लेयर बताया श्रीलंका को छोड़ के, तो आठ प्लेयर ये आपकी बेस्ट टीम बन गई। बाकी आप और कौन से प्लेयर्स को ले सकते हो आगे हम लोग वही डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें आपने देख ली। आ, बाकी इनकी टीम से देखो आ, ये इनके समर जोसेफ, अल्जारी जोसेफ, एमफोर्ड और सेफर्ड, ये इनके तेज गेंदबाज, मोटी रास्टन चेज इनके स्पिनर हो जाएंगे। वैसे रास्टन चेज शेयर करते हुए दिखेंगे, ये पांच मोस्टली गेंदबाजी करते हुए दिखेंगे, but Roston Chase, Carty and Athanaze can also bowl, ठीक है। अब इनके थोड़े से प्लेयर वाइज स्टैट्स देखो, वहाँ पे आपको कुछ एक चीज़ें पता चलेंगी। पावर प्ले के गेंदबाज ए जोसेफ, एस जोसेफ, डेथ में ए जोसेफ और रोमारियो शेफर्ड के ज़्यादा चांस है, बट समर जोसेफ और एम फोर्ड भी आ सकते हैं, ये आपको ध्यान रखना है, वो भी डेथ बॉलर है। सेहोप का पचास का एवरेज है, काफ़ी शानदार प्लेयर है इनकी टीम के। ब्रेंडन किंग का तीस का एवरेज है, रिसेंट फॉर्म अच्छा नहीं है। अथनाजे का ट्वेंटी नाइन का एवरेज है। एविन लेविस यदि खेलते तो थर्टी सेवन का एवरेज है और फॉर्म रिसेंटली अभी एक पचास किया था। काफ़ी इनकंसिस्टेंट प्लेयर, डोमेस्टिक में भी देख लो, इंटरनेशनली भी। के कार्टी का चौंतीस का एवरेज है, बाईस मैच में तीन पचास कर चुके हैं। तो ये लोग ना थोड़ा थोड़ा मतलब तीस चालीस में स्कोर करके जा सकते हैं अथनाजे के कार्टी, इनको आप ग्रैंड लीग में ट्राई करना। बाकी यार ऑस्टिन चेस, रोमारियो शेफर्ड दोनों अच्छे ऑलराउंडर अपनी टीम के, दोनों मस्ट पिक की कैटेगरी में आते हैं। यहाँ पे जोसेफ सड़सठ इनिंग में एक सौ ग्यारह विकेट है, जी मोटी का तेरह इनिंग में बाईस विकेट है, इनका भी खराब रिकॉर्ड नहीं है। बाकी समर जोसेफ का दो मैच में दो विकेट है, थोड़ा सा डिसेंट सा रिकॉर्ड है। एम फोर्ड का चार मैच में पाँच विकेट है। इसके बाद दोनों टीमों के बीच में चौंसठ बार मैच हुआ है, श्रीलंका ने तीस बार, वेस्ट इंडीज वेस्ट इंडीज़ ने इकतीस बार जीता। ये देखो थोड़ा हेड टू हेड और वेन्यू रिकॉर्ड है, श्रीलंकन टीम का रिकॉर्ड है ये अगेंस्ट वेस्ट इंडीज़। यहाँ पे देखोगे तो कुशाल मेंडिस का सिक्सटी वन का एवरेज है, पी निशांका का थर्टी सेवन का, सी एस अलंका का पैंतालीस का एवरेज है, हसरंगा का इक्यावन, कामिंदु मेंडिस का पैंतीस का एवरेज है, तीन मैच में दो विकेट, ये टी ट्वेंटीज़ की बात है। बाकी सबका डिसेंट सा रिकॉर्ड है। तो इनके हसरंगा, कामिंदु मेंडिस, असलंका, निशांका, कुशाल मेंडिस, ये लोग का रिकॉर्ड काफ़ी शानदार है अगेंस्ट वेस्ट इंडीज़। वेन्यू पे ये लोग ओडीआई खेले नहीं है, टी ट्वेंटीज़ खेले, तो उसमें निशांका का थर्टी नाइन का एवरेज है, समरा विक्रमा थर्टी थ्री, हसरंगा ट्वेंटी सेवन का और सिक्सटी एट का एवरेज है कामिंदु मेंडिस, इन्होंने विकेट्स भी निकाले। तो ये वाली चीज़ होती है थोड़ी head to head venue record. ऐसे ही हम वेस्ट इंडीज़ प्लेयर का भी देख लेते हैं। तो यह अगेंस्ट श्रीलंका सेहोप का फिफ्टी एट का एवरेज है, सेवेंटी वन का एवरेज है एविन लेविस का, अल्जारी जोसेफ का छः मैच में चौदह विकेट है। आ, बाकी देखोगे के कार्टी का एक मैच खेले एटी सेवन किया, मैंने आपको बताया था इनके बारे में, इनका स्टैट्स तीन पचास कर चुके हैं बाईस मैचेज में। और रास्टन चेस का रिकॉर्ड एवरेज है, यहाँ पर आओ तो तीस का एवरेज है ब्रेंडन किंग का, टी ट्वेंटीज़ का रिकॉर्ड है ये, क्योंकि ओडीआई ये लोग खेले नहीं है। ये जो है ये ओडीआई का रिकॉर्ड है, जो ये टी ट्वेंटी का रिकॉर्ड है मैंने ब्रैकेट में लिख दिया ताकि आपको समझ आ जाए। तो ये हो गया head to head venue record. थोड़ा प्लेयर बैटल देखो, वैसे कुछ खास नहीं है। अविस्का को अल्जारी जोसेफ ने बयालीस गेंदों में तीन बार आउट किया, कुशाल मेंडिस को अल्जारी जोसेफ ने दो बार, तो यहाँ अल्जारी जोसेफ थोड़ा कॉमन है। यहाँ पर आओगे तो तीक्षणा ने तीन बार आउट किया एविन लेविस को, सेहोप को हसरंगा ने दो बार, रास्टन चेस को वेलालगे ने दो बार। तो ये यहाँ पे वेलालगे और यहाँ पे तीक्षणा और वेलालगे थोड़ा स्पिनर्स जो है वो वेस्ट इंडीज़ को थोड़ा सा दिक्कत दे सकते हैं। अब हम चलते हैं टीम सिलेक्शन की तरफ। टीम सेक्शन से मैंने से होप को लिया है, इनकी टीम के सबसे बेस्ट बल्लेबाज है ओडीआई फॉर्मेट के, फिफ्टी प्लस का एवरेज है। रिसेंट फॉर्म थोड़ा टी ट्वेंटी में अभी सीरीज में अच्छा नहीं था, बट डोमेस्टिकली सीपीएल में अच्छा था। विकेट कीपिंग भी मोस्ट प्रोबेबली यही करेंगे, इनको जरूर लेके जाना है। कुशाल मेंडिस की बात करें तो स्मॉल लीग के पॉइंट ऑफ व्यू से अच्छे खिलाड़ी हैं, बड़ा स्कोर कभी भी आ सकता है, बस थोड़े बीच में ना इनकंसिस्टेंट हो जाते हैं, जल्दी कम स्कोर पे भी आउट हो जाते हैं, बट कीपिंग बैकअप है ओडीआई फॉर्मेट में आप इनसे उम्मीद कर सकते हो एक साइड से एंकर करते हुए।
अच्छी और बड़ी पारी खेल सकते हैं। समरा विक्रमा का स्टैट स्टैट्स उतना अच्छा नहीं है, बट कभी कभार जब प्रेशर नहीं रहता है ना तो धीमे धीमे ये अच्छी पारी खेल लेते हैं, लेकिन वो बहुत कम देखने मिलता है, तो मैं ज़्यादा सजेस्ट इनको करूँगा नहीं और खेलने के चांसेस भी कम है, ये दोनों भी नहीं खेलेंगे। बैट्समैन की बात करें तो असालंका का भी लिस्ट में एक दोहरा शतक और एक शतक एक सौ अड़तीस के समथिंग, प्लस वहाँ बॉलिंग से भी विकेट निकाला, यहाँ पे भी विकेट निकाल सकते हैं। तो फिलहाल के लिए अच्छे पिक। अगर इनकी टीम देखो, मान लो विक्रमा सिंह को खिलाएगी, उसके बाद कुशाल मेंडिस भी रहेंगे, सॉरी कामिंदु मेंडिस भी रहेंगे, और एक और इनके जो पावर मतलब असालंका जो बॉलर हो जाते हैं, तो ये तीन बॉलर हो जाएंगे जो एक्स्ट्रा रहेंगे, तो शायद इनकी गेंदबाजी करने के चांसेस थोड़े कम हो जाएंगे सेकंड इनिंग में, और चेजिंग में शायद बल्लेबाजी उतनी ना आ पाए, तो आप छोड़ने का रिस्क ले सकते हो। अदरवाइज ये अच्छे पिक है, मस्ट पिक फॉर्म में भी है, अभी टी ट्वेंटीज़ में भी हाथ दिखाया बॉलिंग से, वहाँ पे भी विकेट निकाला। इवन लेविस वैसे बड़ा स्कोर करने के लिए जाने जाते हैं, लेकिन ना फॉर्म काफ़ी ख़राब चल रहा है, ख़राब इन द सेंस कि काफ़ी इनकन्सिस्टेंट रहते हैं ये। एक बड़ा स्कोर फिर तीन मैचेज में सुस्ताएंगे, मतलब वो कम कम स्कोर करके, तो वैसा रहता है, तो भरोसे लायक नहीं, इसलिए छोड़ दिया। ब्रैंडन किंग खराब ऑप्शन नहीं है, स्मॉल लीग के अच्छे ऑप्शन है, ये थोड़ा सा स्विंगिंग कंडीशन में स्ट्रगल कर सकते हैं, शुरुआती फेस में डी मदुनशंका इनको परेशान कर सकते हैं, और फिर बीच बीच में ये स्पिनर के अगेंस्ट भी तंग होते हैं, तो उसके लिए मैंने इनको छोड़ दिया। लेकिन ये अच्छे पिक हैं, इसलिए अच्छे पिक हैं क्योंकि बड़ा स्कोर कर सकते हैं, इनमें एबिलिटी है, जो इनकी कमियां हैं उसको ये डिफेंस कर दें, बाकी को जब ये ख़राब गेंदे, ख़राब शॉट खेल, जो ख़राब गेंदे उनको शॉट खेलें तो मैं भी अच्छा स्कोर कर जाए, कई बार ये करते भी हैं, बट मैं एडजस्ट नहीं कर पाया हूँ टीम में। पी निशांका मेरे अकॉर्डिंग मस्ट पिक, एक क्वालिटी प्लेयर है अपनी टीम के। रदरफोर्ड नीचे आता है, अविस्का फर्नांडो का रिसेंट फॉर्म काफ़ी अच्छा है लिस्ट टीम में, थोड़े से हिट और मिस टाइप के प्लेयर ये भी है, सिलेक्शन कम है, लेकिन मिनी जीएल में गेम चेंजर बन सकते हैं। पी निशांका को छोड़ के इनको लेके जा सकते हो मिनी जीएल में, थोड़ा रिस्क लेके, क्योंकि अगर पी निशांका फ्लॉप हुए और ये चल गए ना तो इनका सिलेक्शन बहुत कम है, और लिस्ट में एक शतक जड़ के आ रहे हैं। के काटी एक डी के काटी और अथनाजे ये डिसेंट प्लेयर हैं जो तीस चालीस में मोस्टली स्कोर करते हैं। कभी कभी के काटी बड़ा स्कोर कर सकते हैं क्योंकि एक बार श्रीलंका के अगेंस्ट एट्टी सेवन कर चुके हैं, तो थोड़ा सा इनके ऊपर ग्रैंड लीग्स में या मिनी जीएल में इन तीनों के ऊपर रिस्क ले लेना। लियानगे शायद नहीं खेलते, खेलते भी हैं तो लियानगे का ना आ, कम मैच में अच्छा एवरेज है और इन्होंने एक शतक और I think तीन अर्धशतक भी जड़ चुके हैं, लेकिन बल्लेबाजी थोड़ी नीचे आती है, गेंदबाजी का कोई श्योरिटी नहीं रहता। थोड़े से डिसेंट पिक। हसरंगा मस्ट पिक, ज़्यादा सोचना नहीं है। रास्टन चेस अगेंस्ट श्रीलंका इनका रिकॉर्ड अच्छा नहीं है और अभी टी ट्वेंटीज़ में भी अच्छा नहीं किया, तो अगर आप ये चीज़ देख रहे हो तो छोड़ सकते हो इनको फॉर्म देखते हुए और रिकॉर्ड देखते हुए, लेकिन थोड़ा सा क्वालिटी प्लेयर क्वालिटी प्लेयर है जो कि अपने समय पे बॉलिंग से भी विकेट निकाल सकते हो और बल्ले से भी रन बना सकते हैं, तो आप इनको बैक कर सकते हो। फिलहाल के लिए मैंने बैक किया है, आप छोड़ भी छोड़ना चाहो तो छोड़ सकते हो, वैसे मैंने मस्ट पिक की कैटेगरी में गिना है जिस टाइप की ये पिच है। फिलहाल के एक डिसेंट ऑप्शन रहेंगे ही, बॉलिंग से भी विकेट निकाल लेते हैं, प्लस बल्ले से मौका मिले तो काफ़ी अच्छा कर सकते हैं। हालांकि ये बॉलिंग ऑलराउंडर है, लिस्ट टाइम में भी फॉर्म काफ़ी शानदार है, हर मैच में दो दो तीन तीन करके विकेट निकाले। रोमारियो शेफर्ड खराब ऑप्शन नहीं रहेंगे, पूरे सात आठ ओवर गेंदबाजी मोस्टली तो करेंगे ही, बल्लेबाजी आ गई तो अच्छा कर सकते हैं और फर्स्ट इनिंग की गेंदबाजी में ये दत्त में आ सकते हैं। कामिंदु मेंडिस और विक्रमा सिंह, देखो दोनों अच्छे ऑलराउंडर है, कामिंदु मेंडिस थोड़े बॉलिंग ऑलराउंड बैटिंग ऑलराउंडर और ये बॉलिंग ऑलराउंडर है। इनका फॉर्म थोड़ा सा डोमेस्टिकली अच्छा रहा और खेलने के चांसेस अच्छे खासे हैं कि समरा विक्रमा की जगह ये खेलें। तो अगर ये खेलेंगे तो आप इन दोनों को लेके जा सकते हो, लेकिन कौन कितने ओवर की बॉलिंग डालेगा फिर थोड़ा प्रिडिक्ट करना मुश्किल हो जाएगा। तो आप लोग इन दोनों में से किसी को भी लेके जा सकते हो, खराब ऑप्शन नहीं रहेंगे, स्पेशली कामिंदु मेंडिस। मैं अपनी टीम में कामिंदु मेंडिस को आफ्टर टॉस लेके जा सकता हूँ, मैं भी आपको बता दूंगा किन की जगह। अल्जारी जोसेफ मेरे अकॉर्डिंग एक अच्छे पिक रहेंगे, क्योंकि देखो कोई भी नहीं हो विकेट टेकर गेंदबाज है, दस ओवर की गेंदबाजी मोस्टली करेंगे, फर्स्ट इनिंग में डेथ में आएंगे। मोटी मेरे अकॉर्डिंग एक अच्छे पिक, चाहे फर्स्ट इनिंग में बल्लेबाजी है चाहे सेकंड इनिंग में। देखो सेकंड इनिंग में गेंदबाजी आएगी तो ये और अच्छा कर सकते हैं, लेकिन बल्ले से भी इनको पॉइंट मिल सकते हैं, बल्लेबाजी भी कर लेते हैं, इसलिए मैंने इनको लिया है। बाकी मधुन शंका अगर इनकी टीम फर्स्ट गेंदबाजी करे तो मैं इनको लेके जाऊंगा। सेकंड गेंदबाजी में आप, क्योंकि इनका रिसेंट फॉर्म अच्छा नहीं है, तो आप तीक्षणा पे बिलीव कर सकते हो। और अगर आप यहाँ पे जोसेफ को नहीं लेना चाहते हो तो आप यहाँ पे कामिंदु मेंडिस को अपनी टीम में रख के लेके जा सकते हो, या रास्टन चेस की जगह कामिंदु मेंडिस की जगह, आ, मतलब कामिंदु मेंडिस को। और अगर विक्रमा सिंह नहीं खेलेंगे तो कामिंदु मेंडिस मस्ट पिक हो जाएंगे, क्योंकि तब इनके बॉलिंग के चांसेस अधिक रहेंगे। तो ये थोड़ा सा ध्यान रखना, according to situation Roston Chase या अल्जारी जोसेफ की जगह हम तीक्षणा या फिर कामिंदु मेंडिस को लेके जा सकते हैं, या फिर मधुन शंका। अगर आपको रिस्क लेना है मधुन शंका समर जोसेफ है, तो जिसकी टीम पहले गेंदबाजी करे उसके ऊपर रिस्क ले लो, दोनों अपनी अपनी टीम के लिए दथ में आते हैं, गुच्छे में विकेट मिल सकते हैं। समर जोसेफ का फॉर्म अच्छा था नहीं अभी रिसेंटली, जो टी ट्वेंटीज हो रहे थे, रन पिट रहे थे। बाकी नीचे असिता फर्नांडो ये दथ में आ सकते हैं, प्रॉपर दथ बॉलर है, पर डोमेस्टिकली तो अच्छा किया हुआ है, इंटरनेशनल लेवल पे अपने आप को प्रूफ नहीं कर पाए। आप चाहो तो ग्रैंड लीग में फर्स्ट इनिंग की गेंदबाजी में इनके ऊपर रिस्क ले सकते हो। एम फोर्ट के ओवर कर सकते हैं कभी भी, बस ये एक दिक्कत है, अदरवाइज बॉलर काफ़ी शानदार है, कभी कभी दथ में आ जाते हैं। अभी प्रॉपर दथ बॉलर्स अवेलेबल हैं और ओवर्स कभी भी कर सकते हैं, तो उस चीज़ को देखते हुए मैंने छोड़ दिया है, अदरवाइज ये डिफरेंशियल पिक रहेंगे, नीचे और कोई प्लेयर के खेलने के चांसेस नहीं है। जो टीम हो रही है वो कुछ इस प्रकार से, कैप्टनसी हसरंगा, वाइस कैप्टनसी सेफर्ट को दिया है। आप इसको रिवर्स भी कर सकते हो, कुशाल मेंडिस और से होप, ये लोग अदर गुड ऑप्शन है for captaincy and vice captaincy. अब देखो यहाँ पे रास्टन चेस की जगह, अल्जारी जोसेफ की जगह, डी मधुनशंका की जगह आप चेंज, सी एस अलंका का भी आपको बताया था, इनकी जगह आप चेंजेस कर सकते हो। हमारे पास ऑप्शंस कौन है, एम तीक्षणा हो गए, हमारे पास कामिंदु मेंडिस है, विक्रमा सिंह के खेले तो उनके ऊपर रिस्क लेना है। आप यहाँ पर चाहो तो जो मैंने आपको बताया था ये के काटी हो गए, अली कथनाजे हो गए, अविष्का फर्नांडो हो गए, उनके ऊपर कब कैसे रिस्क ले सकते हो। तो अकॉर्डिंग टू सिचुएशन आपको अपने प्लेयर्स को चेंज करना है, रिस्क लेना है। जितना बड़ा, जितने मेंबर्स वाला कॉन्टेस्ट उतना बड़ा रिस्क, उस तरीके से आपको लेना है। बाकी अप टू पच्चीस मेंबर तक की मेरी डेमो टीम है, इसमें आप जरूर चेंजेस करें, क्योंकि मैंने तो आपको समझाने के लिए टीम बनाई। इनके अलावा आप इन दो पे भी कैप्टन वाइस कैप्टन चेंज कर सकते हो। बाकी देखो ये एसएल की टीम हुई। ग्रैंड लीग की टीम की बात करें तो ये एक डेमो टीम है जस्ट आपको समझाने के लिए। इसमें मैंने निशांका को छोड़ के असीता फर्ने, अविष्का फर्नांडो को ले लिया है और यहाँ कामिंदु मेंडिस भी और ऑस्टिन चेस को मैंने एज कैप्टन कर दिया। काफ़ी लोग इनको लेंगे नहीं। बाकी मैंने असलांका, हसरंगा, वेलाले सब मेरी टीम में ब्रेंडन किंग को और ले लिया, कुशाल मेंडिस के ऊपर रिस्क लिया। तो इस तरीके से जो ये प्लेयर्स है, अविष्का फर्नांडो, असीता फर्नांडो, अली कथनाजे, दी मधुनशंका, समर जोसेफ, जिसकी टीम पहले गेंदबाजी करे।
इनके ऊपर आप रिस्क लो एज प्लेयर प्लेयर्स को रोटेट करके। और ये जो चार ऑप्शन है इसमें रास्टन चेज, निशांका, अल्जारी जोसेफ को जोड़ो और इन पे कैप्टन वाइस कैप्टन रोटेट करो। आपकी ग्रैंड लीग की टीम बन सकती है यदि आपका थोड़ा सा भी लक ने साथ दिया, क्योंकि ग्रैंड लीग में लक तो बहुत चाहिए, तो अगर थोड़ा सा लक ने साथ दे दिया तो आपकी ग्रैंड लीग में भी अच्छी रैंक आ सकती है। बाकी होप करता हूँ मैंने आपको इस वीडियो में काफ़ी कुछ सिखाया होगा। यदि सीखे हो तो एक लाइक जरूर करना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं दोस्त अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।